नमस्कार छात्रों, अब समय है भाषा भारती पाठ तीन, मित्र को पत्र पाठ को सरल शब्दों में समझने का। प्रस्तुत पाठ में सोहनलाल नाम का एक बालक है। वह अपने मित्र को पत्र के द्वारा गाँव के बारे में पूरी जानकारी दे रहा है। जिस प्रकार आप सभी की गर्मियों की छुट्टियाँ होती हैं और आप अपने माता पिता के साथ किसी न किसी स्थल पर घूमने जाते हैं, उसी प्रकार सोहन भी अपने पिताजी के साथ अपने चाचा जी के गाँव आंवल, जो कि हरियाणा में है, उनके साथ घूमने गया है और वहाँ की पूरी जानकारी एक पत्र के द्वारा अपने मित्र को दे रहा है। सोहन अपने पिताजी के साथ एक बस में बैठकर गाँव पहुँचा। गाँव में चारों तरफ़ सरसों, मूली, गाजर, मटर व शलगम आदि उगे हुए थे। लहलहाते खेत उसे बहुत सुंदर लग रहे थे। बैलगाड़ी में बैठकर सोहन अपने पिताजी के साथ गाँव में अपने चाचा जी के घर तक पहुँचा। वहाँ उनसे मिलने के लिए सभी गाँव वाले आए। सभी गाँव वालों ने उनकी खूब मेहमान नवाजी की। सभी ने उन्हें अलग अलग प्रकार के व्यंजन भी खिलाए। सुबह उठकर सोहन अपने चाचा जी के साथ गाँव की सैर पर निकल पड़ा। सोहन ने गाँव में चाचा जी के बेटे अमित का विद्यालय देखा। इसमें विद्यार्थी दसवीं कक्षा तक पढ़ते थे, परंतु उच्च शिक्षा के लिए गाँव के बच्चों को शहर के महाविद्यालय में जाना पड़ता था। सोहन ने गाँव में सामुदायिक भवन देखा। इसमें महिलाओं की कक्षाएँ होती हैं। उन्हें खाना बनाना, कढ़ाई बुनाई, हस्तकला व परिवार कल्याण के विषय में जानकारी दी जाती है। सोहन ने गाँव में गोबर गैस संयंत्र भी देखा।